हमारी बॉलिवुड इंडस्ट्री में कई ऐसे सितारे हैं जिन्होंने अपने बच्चों को नॉर्मल डिलिवरी से जन्म दिया है और आज उन बच्चों के अच्छे माबाप बन कर उनकी परवरिश भली भाती कर रहे हैं लेकिन दोस्तों क्या आप जानते हैं कि बॉलिवुड के उन्ही सितारों में से कई ऐसे भी शादी शुदा और अन्मेरिट सितारे हैं जिन्हें अपने खुद के बच्चों का सुख प्राप्त ना होने के चलते उन्हें सेरोगेसी का सहारा लेना पड़ा है और सेरोगेसी का सहारा लेकर आज वो अपने बच्चों के अच्छे माता पिता बन चुके हैं जिसके बारे में आज की हमारी इस वीडियो में हम आपको बताएंगे तो फिर आईए जानते हैं उनके बारे में इस लिस्ट में पहला नाम शुमार होता है बॉलिवुड की फिट आक्ट्रिस शिल्पा शेटी और उनके पती राज कुंद्रा का जीहां इनकी बेटी शमिशा का जन्म सेरोगेसी से हुआ है जिसकी खाबर शिल्पा ने खुद ही सोशल मीडिया के जरिये दी है और जैसे ही ये खबर सामने आई तो फैंस काफी हैरान रहे गए दर असल शिल्पा नॉर्मल डिलिवरी से मा बन नहीं पा रही थी इसी वज़े से उन्होंने सेरोगेसी का सहारा लिया नमबर दो पर है प्रीती जिन्टा और जेने गुड इनफ बॉलिवुड की डिमपल गर्ल यानी प्रीती जिन्टा और उनके हस्बेंट जेने ने साल 2016 में एक दूसरे से शादी की थी और करीब 5 साल तक दोनों ने बेबी प्लैनिंग नहीं की पर जब दोनों ने बेबी की की तो किसी वज़े से प्रीती जिन्टा मान नहीं बन पाई जिसके बाद उन्होंने सेरोगेसी के जरिये मा बनने का विचार बनाया और हाली में वो दो जड़वा बच्चों की मा बनी है बॉलिवुड के किंग शारुख खान और उनकी पतनी गौरी खान ने भी अपने तीसरे बच्चे की प्लैनिंग 40 साल की उम्र में की थी आपको बता दें कि जब नॉर्मल तरीके से गौरी खान मान नहीं बन पा रही थी तब ही इसलिए उन्होंने सेरोगेसी के जरिये माता पिता बनने का विचार बनाया और साल 2013 में उन्होंने बेटे अबराम को जन्म दिया नमबर चार पर हैं आमिर खान और किरन राव बॉलिवुड स्टार आमिर खान और उनकी दूसरी पतनी किरन राव ने अपने बच्चे को जन्म देने का फैसला सेरोगेसी के जरिये लिया जी हां बॉलिवुड इंडस्ट्री में आमिर खान और किरन राव वो पहले कपल हैं जिन्होंने सेरोगेसी के जरिये माता पिता बनने का विचार बनाया था और 5 दिसंबर साल 2011 को पैदा हुए अपने क्यूट से बेबी का नाम आजाद रखा था फोटोगरफर और डारेक्टर फरा खान और शिरीश कुंदर उस सेलेबरिटीज में से एक हैं जिन्होंने सेरोगेसी के जरिये माता पिता बनने का सुख प्राप किया है जी हां शादी के दो साल तक फरा ने नॉर्मल तरीके से बच्चे के लिए कई कोशिशे की लेकिन उन उने आई वी अफ सेरोगेसी के जरिये मा बनने का रास्ता चुना और साल 2018 में अपने तीन बच्चों की मा बनी नमर छे पर है करन जोहर बॉलिवुड फिल्मेकर करन जोहर भी सेरोगेसी के माध्यम से दो जुड़वा बच्चों के पिता बन चुके हैं इन बच्चों में एक बेटा और एक बेटी है जिनके नाम उन्होंने यश और रूही रखे हैं पर आपको जानकर हैरानी होगी कि ये उन बच्चों के सिंगल पेरेंट हैं नमर साथ पर हैं तुशार कपूर और एकता कपूर जी हां दोस्तों साल 2016 में अक्टर तुशार कपूर के सिंगल पेर अच्छे की मा बनने का सुख प्राप किया है। तो आप क्या कहना चाहेंगे इन सेरों के सी पेरेंट्स के बारे में आप हमें अपनी राये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं और साथ ही तमाम वीडियोज को देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें